तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि लिन उस ब्लैक रॉक मॉन्स्टर के साथ फाइट करते हुए जब जेंग के पास पहुँचता है तो वहाँ जाकर उसे वही रोबोट देखने को मिला था और ये रोबोट उसे मारने के इरादे से उस पर खतरनाक अटैक करना शुरू कर देता है। तो उस रोबोट से लिन को प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पर मोबाइल का क्लोन आ जाता है, जिसने एक ही अटैक में उस रोबोट का काम तमाम कर दिया था। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि मोबाइल को अपने सामने देखने के बाद लिन उसे देखता ही रह जाता है और आस पास फ्लावर पेटल उड़ने लगते हैं। लिन तो जेंग को डांट के कह रहा था कि क्या तुम ये उड़ाना बंद कर सकती हो? और फिर पता लगता है कि ये फ्लावर पेटल तो मैडम जेंग उड़ा रही थी, जो कि कहती है कि बॉस, ये सीन देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और फ्लावर पेटल तो इस पे चार चाँद लगा रहे हैं। जेंग की एबिलिटीज में से एक एबिलिटी ये भी है कि वो अपनी स्पिरिचुअल पावर को फ्लावर पेटल में कन्वर्ट कर सकती है। तो वो कहती है कि बॉस, ये पावर अमेजिंग है ना। वो तो उसे गुस्से में घूर के देखने लगता है, जैसे कि वो चाहता हो कि इसका मुँह तोड़ दे। पर यहाँ जेंग मोबाइल की तरफ़ इशारा करते हुए पूछती है कि बॉस, आखिर ये कौन है? तो हमारा लिन कहता है कि ये मोबाई है, मेरी होने वाली वाइफ। ये सुनने के बाद तो बेचारी हमारी बाईशुए भी शर्मा जाती है और जेंग तो इन दोनों के आँखों आँखों की बातें बड़े गौर से एंजॉय कर रही थी। यहाँ मोबाई बात को बदलते हुए लिन से पूछती है कि वो जो पर्सन यहाँ पर मौजूद था, क्या तुम उसे जानते हो? तो लिन थोड़ा सोचते हुए कहता है कि नहीं, मैं तो इसे बेदी सिटी में मिला था, लिन फैमिली के बाहर। ये बंदा बहुत ज़्यादा बोलता है, पर एक चीज़ जो मैंने इसके पास नोटिस की थी, इसके पास अलग अलग तरीके की पावर्स हैं। अब ये बातें तो हमारी मोबाइल ने भी नोटिस की थी और वो कुछ स्ट्रेंज बिहेव करने लगती है, जैसे कि उसे कुछ याद आया हो। तभी सडनली वो फ्लक्चुएट करने लगती है, मतलब अब उसके जाने का टाइम आ गया है। तो लिन उससे पूछता है कि तुमने इतने दिनों तक क्या किया, किसी ने तुम्हें परेशान तो नहीं किया ना? वो मना करते हुए लिन से पूछती है और तुम्हारे क्या हाल है? जिसपे लिन कहता है कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ और मैं पहले से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन गया हूँ, यहाँ तक कि मैं तो पोरियन सिक्स का एक स्टूडेंट हूँ और और ज़्यादा मेहनत करके आगे बढ़ना चाहता हूँ ताकि मैं जल्द से जल्द तुम्हें ढूंढ सकूँ। और फिर वो जाती हुई मोबाइल को देखकर कहता है कि क्या मैं एक बार तुम्हें गले लगा सकता हूँ? वो भी बिना झिझके उसे गले लगा लेती है। ये मोमेंट बहुत ही ज़्यादा प्यारा था, जहाँ लिन हमारी मोबाइल से कहता है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया और सेम यही हाल हमारी प्यारी हीरोइन का भी है। पर इसके बाद वो धीरे धीरे गायब हो जाती है और फ्लावर पेटल में कन्वर्ट होकर उस बॉक्स में वापस अंदर घुस जाती है। लिन तो इस बॉक्स को बड़े आराम से संभालते हुए वापस अपने पास रख लेता है और वो काफ़ी ज़्यादा सैड हो गया था। ये सीन देखने के बाद तो जेंग भी सैड हो जाती है। अपने बॉस को इतना ज़्यादा अपसेट देखने के बाद हमारी जेंग उसे ठीक करने के लिए कहती है कि बॉस, यहाँ पे काफ़ी सारे मार्शल आर्टिस्ट हैं, हमें जल्दी से इस राउंड को विन करना होगा। पर लिन का ध्यान उसकी बातों में ना देखकर वो अपना वेपन निकाल के कह रही थी कि बॉस, आप एक काम करो, आप थोड़ी देर ज़्यादा सैड रह लो, मैं तब तक कुछ स्कोर ढूंढ लेती हूँ। और ये बोलने के बाद वो वहाँ से चली जाती है। लिन जो कि अपने प्यार को इतने दिनों बाद देखने के बाद फिर से खोकर बहुत ज़्यादा उदास था। वैसे यहाँ लिन को इतना ज़्यादा अपसेट देखने के बाद वाइट उसके पास आकर कहता है कि लव थोड़ा सा पेनफुल होता है ना, अगर तुम्हारी किस्मत खराब हो तो तुम्हारे हाथ में कुछ भी नहीं लगता, लेकिन अगर किस्मत अच्छी हो तो खजाना हाथ लग जाता है। अब वाइट की ऐसी बातें तो हमारे लिन पर जले पे नमक छिड़कने का काम कर रही थी। यहाँ वाइट लिन को कहता है कि अब बच्चों जैसे मुँह बनाना बंद करो और अगर तुम्हें मोबाइल को ढूंढना है तो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा ना, उसके लिए मेरे पास कुछ है। तो लिन काफ़ी सड़े हुए मुँह के साथ कहता है कि मेढक, मुझे पता है कि तू मुझे कुछ बेचने आया है, मैं बहुत ज़्यादा उदास हूँ, इसलिए निकल ले यहाँ से, इससे पहले कि मैं मार मार के तेरा मुंह सुझा दूं और तेरा सूप बना दूं। बेचारा हमारा वाइट उसके ऐसे गुस्से से इतना ज्यादा डर गया था कि वो कहता है कि मोबाइल भाभी मिले तो मुझे जरूर बुलाना। ये बोलने के बाद नौ दो ग्यारह हो जाता है। यहाँ लिन अपने इमोशंस को साइड में रखकर जैसे ही थोड़ा सा ठीक होता है वहाँ पे जेंग भी हाजिर हो गई थी। तभी वहाँ पर वो गोलन चैम्बर का मेंबर भी आ जाता है जो लिन को देखकर कह रहा था कि तुम्हारे पास जितने भी क्रिस्टल मौजूद है ना वो मेरे हवाले कर दो, फिर मैं तुम्हारी जान बख्श दूंगा। तो जेंग मैडम कहती है कि इतना पिटने के बावजूद भी बेशर्मों की तरह फिर से पिटने आ गया। इधर से ये जनाब कह रहे थे कि ज्यादा बकवास करने की जरूरत नहीं है, पहले देख तो लो कि मैं तुम्हारे स्वागत के लिए किसे लेकर आया हूँ। और ये बोलने के बाद वो उन्हें यांग यमन के एल्डर से मिलाता है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल दिख रहे थे और वो तो कह रहा था कि अब तुम समझो मरे। लिन तो देखकर काफी ज्यादा शौक था कि यांग यमन के एल्डर यहाँ क्या कर रहे हैं। उसका ये रिएक्शन देखने के बाद ये बंदा कह रहा था कि अब डरने के लिए काफी ज्यादा लेट हो गया है, लगता है ये वाला डायलॉग जनाब का तकिया कलाम है। लिन तो कह रहा था कि वो बात नहीं है, असल में एल्डर्स के साथ भी फाइट करनी है, ये बात मुझे पहले पता होती तो मैं लियोले से ज्यादा स्पिरिट स्टोन ले लेता ना। जनाब को ये डर नहीं लग रहा है कि एल्डर्स के साथ फाइट करनी है, बल्कि ये अफसोस हो रहा है कि ज्यादा स्पिरिट स्टोन नहीं लिया। यहाँ ये बंदा कह रहा था कि ज्यादा अफसोस करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मरने के बाद कॉफिन के अंदर क्या करोगे स्पिरिट स्टोन का। ये बोलने के बाद वो अपने गुंडों को अटैक करने के लिए आगे भेजने लगता है। इतने सारे लोगों को एक साथ देखकर लिन थोड़ा सा परेशान हो गया था जेंग के लिए, पर जेंग कहती है कि बॉस फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं पीछे पीछे आ रही हूँ। तो लिन भी रिलैक्स होके फाइट करने लगता है, पर लिन का यहाँ पर एक खतरनाक अटैक उन सभी को 440 वोल्ट का झटका दे चुका था। ये खतरनाक अटैक देखने के बाद वो बंदा पीछे हटते हुए एल्डर को कह रहा था कि एल्डर आप इसे सबक क्यों नहीं सिखाते। और वो एल्डर जो कि लिन की पावर को गौर से ऑब्जर्व कर रहे थे वो कहते हैं कि देख के लग रहा है कि ये लड़का स्पिरिचुअल मास्टर रियल पे पहुंच गया है, इसकी बॉडी बहुत ज्यादा शार्प हो गई है और ये एक बार में काफी ज्यादा स्पिरिचुअल पावर को गैदर कर सकता है। एल्डर तो सोच रहे थे कि इस लड़के के साथ फाइट थोड़ी सी टफ हो जाएगी। पीछे से ये ग्वेलिन चैम्बर का मेंबर उस एल्डर को फोर्स कर रहा था कि एल्डर कोई एक्शन लो ना, पर ये एल्डर तो लिन से कहते हैं कि अगर तुम मुझे गोलन चैम्बर के लोगों से ज्यादा स्पिरिट स्टोन दोगे तो मैं तुम्हें यहाँ से आसानी से निकलने दूंगा। पर यहाँ ये बंदा कहने लगता है कि हमारी एल्डर नियांग ने आपको ऑलरेडी काफी सारा पैसा दिया है जो कि हमारे गोलन चैम्बर का पूरा का पूरा एक साल का इनकम है, और इसके अलावा आपने तो हमें प्रॉमिस भी किया था कि आप इसे मार डालोगे। अब आप अपनी बातों से ऐसे पीछे नहीं हट सकते क्योंकि ये बहुत गलत बात है। दूसरी तरफ से जेंग चिल्ला के कहती है ओए बुड्ढे, अगर यहाँ से जिंदा वापस निकलना है ना तो तुझे हमारे बॉस को स्नैक्स देने चाहिए ना कि मांगने चाहिए। जेंग की बातें तो इतनी करारी थी कि इस एल्डर का कलेजा चिर जाता है। वो तो कह रहा था कि ये लड़की मरना डिजर्व करती है और फिर वो अपनी पावर रिलीज करके जेंग का गला घोटने लगता है। ये एल्डर जेंग को कोई भी नुकसान पहुंचा पाते उससे पहले ही हमारा लिन काफी पावरफुल थंडर अटैक कर देता है, जिससे बचने के लिए एल्डर को शील्ड बनानी पड़ी थी। एल्डर के शील्ड को ब्रेक करने के लिए लिन अपने ड्रैगन स्वॉर्ड को बाहर निकाल के एक खतरनाक स्लैश लगाता है, जिसके बाद एल्डर ने जेंग को छोड़ दिया था। पर यहाँ लिन अपने स्वॉर्ड के साथ एल्डर के पीछे हाथ धो के पड़ जाता है। लिन अपनी स्वॉर्ड को कंट्रोल करते हुए एल्डर के साथ अलग से फाइट कर रहा था और यहाँ वो जेंग को बचाने लगता है। वो दोनों फिर मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिसके तहत हमारी जेंग एल्डर को डिस्ट्रैक्ट करती है और लिन एल्डर के ऊपर अपने थंडरबोल्ट बॉम्ब से अटैक कर देता है। इससे भी खुद को बचाने के लिए एल्डर एक बैरियर का यूज कर रहे थे। ये एक डबल लेयर बैरियर था जिसकी वजह से लिन का ये अटैक एल्डर्स को कुछ भी नहीं कर पाता। पर लिन अपने सेवन स्टार योहुआ की पावर का यूज करते हुए एक डिवाइन स्वॉर्ड से उस एल्डर पे अटैक करता है, जिसकी वजह से उसका ये डबल लेयर शील्ड भी ब्रेक हो गया था। उन एल्डर को तो लग रहा था कि लिन का ये अटैक भी कुछ नहीं कर पाएगा, पर वो ये देखकर काफी ज्यादा शौक थे कि ये अटैक कितना ज्यादा पावरफुल है। और यहाँ दूसरी तरफ एल्डर की ये हालत देखने के बाद गोलन चैम्बर का वो पर्सन अपने टोकन को ब्रेक करके यहाँ से भागने की कोशिश करता है, जिसे देखकर जैंग कहती है कि भागा तो इतनी जल्दी है कि जैसे मरने वाला था। पर फिर वो ये देखकर खुश हो जाती है कि उसे पोटली भर के काफी सारे क्रिस्टल मिल गए। वो तो कह रही थी कि बॉस इसकी हेल्प से हम सभी जीत जाएंगे। यहाँ लू रेन और चेंगकोंग को होश आ गया था और वो ये सारी कहानियां सुनने के बाद काफी ज्यादा हैरान हो रहे थे। यहाँ चेंगकोंग सोच रहा था कि वो बंदा अब जब यहाँ से भाग गया तो पक्का हमारे लिए मुसीबत खड़ी करेगा, हमें अब क्या करना है। जैंग भी यही सोच रही थी, पर लिन एक स्माइल के साथ उन्हें वापस चलने को कहता है। फिर वो सभी पोर्टल ओपन करके सीक्रेट वर्ल्ड से बाहर आ जाते हैं। उनके बाहर आते ही यांग यमन के काफी सारे गार्ड्स उन्हें चारों तरफ से घेर लेते हैं और वहाँ पे एक और एल्डर खड़े थे जो काफी गुस्से में लिन को देखकर कह रहे थे कि आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई कि यांग यमन के एल्डर को इतनी बुरी तरीके से घायल कर दिया। एल्डर के गुस्से को भड़काने के लिए वहाँ पे नियांग ये कहने लगती है कि एक सिंपल से की रिफाइनर ने यांग यमन के एल्डर को घायल करने की हिम्मत की कैसे, पक्का इसे पीछे से किसी ने सपोर्ट किया होगा। और ये बोलकर वो लियो की तरफ इशारा कर रही थी, जिसके इशारे को अच्छे से समझते हुए एल्डर काफी सारे गार्ड्स को लियो को भी पकड़ने को कहते हैं। गार्ड्स लियो को भी पूरी तरीके से घेर चुके थे और ये देखकर लू रैन कहती है कि इनका इससे कोई लेना देना नहीं है, असलियत में तो जो इस केस से रिलेट कर रहा है वो मोटियान है और मोटियान वही बंदा है जिसके लिन ने पिटाई की थी। लू रैन तो कहती है अगर पकड़ना है तो उसे पकड़ो, पर यहाँ नियांग खुद को इनोसेंट दिखाते हुए कह रही थी कि हमारे चैम्बर में से कोई भी बंदा इस तरीके की हरकत नहीं कर सकता, तो ऐसे इल्जाम लगाने की जरूरत नहीं है। वैसे भी केस तो यहाँ पर ये चल रहा है कि एल्डर को इतनी बुरी तरीके से घायल किया किसने, और ऑफ कोर्स ये तो तुम ही थे, और इसके बाद भी तुम लोग मुझ पे इल्जाम लगाने की कोशिश कर रहे हो। तभी वांग नाम का वो बंदा भी लिन पर आरोप लगाने लगता है कि इसने मुझे भी पीटा था, तो ये पक्का कोई सुपरनैचुरल एंटिटी अपने साथ रखता होगा। इनके अकॉर्डिंग लिन के पास कोई ऐसी पावर है जो कि उसके पास नहीं होनी चाहिए थी। इन्हें लगता है कि लिन काफी ज्यादा कमजोर है, इसलिए इसके पास ऐसा कुछ है जिसकी हेल्प से ये लोगों को घायल कर रहा है। तो वो डिमांड करने लगता है एल्डर से कि इसे मार डालो, क्योंकि ये बंदा सीक्रेट रियल में हमें भी मारने की कोशिश कर रहा था। सभी लिन के खिलाफ हो जाते हैं। ये देखकर एल्डर गार्ड्स को ऑर्डर देते हैं कि पकड़ के लाओ इन्हें, पर लिन भी अपनी पूरी टीम के साथ फाइटिंग मोड में आ जाता है। तभी वहाँ पर वो इंचार्ज हाजिर हो जाते हैं जो इस फाइट को कंडक्ट कर रहे थे। वो आते ही कहते हैं कि सबको अपनी बात रखने का मौका दिया जाएगा, क्योंकि दोनों साइड की अपनी अपनी स्टोरी होगी और वो दोनों साइड की स्टोरी सुनना चाहेंगे। इसलिए वो एल्डर मो को बुलाते हैं जिसे लिन ने घायल कर दिया। उनकी हालत इतनी ज्यादा खराब थी कि दो लोग उन्हें स्ट्रक्चर पर लिटा कर लेकर आए थे। ये एल्डर एल्डर मो को देखकर पूछते हैं कि क्या यही वो तीनों हैं जिन्होंने तुम्हें घायल किया। एल्डर के हाँ बोलने पर यहाँ नियांग तो जोर जोर से हंसने लगती है और लियो का मजाक बनाते हुए कह रही थी कि अब तुम अपने रिफाइनिंग पवेलियन पर ताला लगाने की तैयारी कर लो। यहाँ एल्डर मो नियांग पर भी इल्जाम लगाते हुए कहते हैं कि गोलन चैम्बर के लोगों ने भी उसे घायल करने की कोशिश की, इस केस में ये लोग भी बुरी तरीके से इन्वॉल्व है। ये बोलने के बाद न्यांग का मुंह बन जाता है और जेंग कहती है कि देख लिया। यहाँ वो दूसरे वाले एल्डर गार्ड्स को ऑर्डर देते हैं कि वो न्यांग को भी पकड़े। न्यांग तो उनके अटैक को डॉज करते हुए वहाँ से भागने की तैयारी कर रही थी। वो एल्डर मुंह पर चिल्लाते हुए कहती कि क्या आपका दिमाग खराब हो गया है जो आप हम पर इल्जाम लगा रहे हैं? आपको घायल करने वाले रिफाइनिंग पवेलियन के लोग हैं, ना कि हम। एल्डर उसकी बातों पे ध्यान नहीं देते और यहाँ गार्ड्स नियांग के गाल पर एक कट लगाकर उसे घायल कर देते हैं। वो तो अपने चेहरे पर लगा कट देखकर काफी ज्यादा गुस्सा हो रही थी और वो एल्डर मुंह को गुस्से से कहती है कि एक तो हमने तुम्हें पैसे दिए जो कि तुमने एक्सेप्ट भी कर लिए और अब तुम हमारे खिलाफ जा रहे हो। पर इससे पहले कि वो एल्डर को कोई भी नुकसान पहुंचा पाती, गार्ड्स उसे स्वॉर्ड की नोक पर ले लेते हैं। दूसरी तरफ सारे गार्ड्स लिन को भी पकड़ने के लिए उसकी तरफ छलांग मार चुके थे, पर लिंग वहाँ पर एक फॉर्मेशन ओपन कर देता है जिसकी वजह से वहाँ पर इतना खतरनाक ऑरा रिलीज होता है कि वो सभी गार्ड्स एक ही बार में ढेर हो जाते हैं। लिन अपने सभी लोगों को कहता है कि यहाँ से भागो। लियू के पास के भी सभी गार्ड को घायल करने के बाद वो वहाँ से भागने की तैयारी कर रहे थे और ये देखकर वो एल्डर कहते हैं कि कुछ भी कर लो, तुम यहाँ से भाग तो नहीं सकते। और वो अपना एक फ्लेम टाइगर फॉर्मेशन ओपन करने वाले थे, पर इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड हो जाता है खत्म। आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, टेक केयर।